महात्मा गांधी जी की तस्वीर नोट पर कब से छप रही है? आपका ऑप्शन है ए उन्नीस सौ अट्ठानवे से, बी उन्नीस सौ उनहत्तर से, सी उन्नीस सौ सत्तर से, डी उन्नीस सौ बहत्तर से। आपका सही ऑप्शन है। किस पेड़ में लकड़ी नहीं होती है? आपका ऑप्शन है ए आम के, बी अगुर के, सी केले के, डी महुआ के पेड़ में। आपका सही ऑप्शन है। कंगारू किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? आपका पहला ऑप्शन है ए अमेरिका का, बी ऑस्ट्रेलिया का, सी पाकिस्तान का, डी भूटान का। आपका सही ऑप्शन है। भगवान श्री राम के पुत्र का क्या नाम था? आपका ऑप्शन है A Kamadeva, B Abhimanyu, C Lavkush, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है। भारत का प्रथम नागरिक कौन है? आपका ऑप्शन है ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी गृह मंत्री, डी आम जनता। आपका सही ऑप्शन है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। एक टन में कितने किलो होता है? आपका ऑप्शन है ए 500 किलो, बी 800 किलो, सी 1000 किलो, डी 2000 किलो। आपका सही ऑप्शन है। अधिकतर सड़कों पर जेब्रा क्रॉसिंग क्यों बनाई जाती है? आपका ऑप्शन है ए गाड़ी जाने के लिए, बी ट्रैफिक के लिए, सी पैदल जाने के लिए, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है।
भारत में कौन सा राज्य सबसे ज्यादा तापमान वाला है? आपका ऑप्शन है A Uttar Pradesh, B Rajasthan, C Bihar, D Punjab. आपका सही ऑप्शन है भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन थे? आपका ऑप्शन है ए डॉ Manmohan Singh, B Narendra Modi, C Rajiv Gandhi, D Rahul Gandhi. आपका सही ऑप्शन है किस देश के लोग सांड से लड़ते हैं? आपका ऑप्शन है ए स्पेन देश के, बी भारत देश के, सी पाकिस्तान देश के, डी चीन देश के। आपका सही ऑप्शन है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद का नारा किसने दिया था? आपका ऑप्शन है ए महात्मा गांधी जी ने, बी सुभाष चंद्र बोस ने, सी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है भारत में सबसे पहले टैक्स सेवा किस शहर से शुरू हुई थी? आपका ऑप्शन है ए कोलकाता में, बी लखनऊ में, सी बैंगलोर में, डी बनारस में। आपका सही ऑप्शन है किस फल में सभी विटामिन पाए जाते हैं? आपका ऑप्शन है ए आम में, बी सेब में, सी पक्के पपीते में, डी अनार में। आपका सही ऑप्शन है।
किस देश में कुत्ते का मांस खाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए पाकिस्तान में, बी चीन में, सी भूटान में, डी इजराइल में। आपका सही ऑप्शन है चांद पर उगाया जाने वाला सबसे पहला पौधा कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए केले का, बी कपास का, सी गुलाब का, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। किस देश की संस्कृति सबसे अलग है? आपका ऑप्शन है एक अमेरिका देश की, बी नागालैंड देश की, सी भारत देश की, डी रूस देश की। आपका सही ऑप्शन है वह कौन सा जानवर है जो 30 फीट तक कूदता है? आपका ऑप्शन है ए हिरण, बी ऊंट, सी भालू, डी कंगारू। आपका सही ऑप्शन है आग का पर्यायवाची शब्द है। आपका ऑप्शन है ए वात, बी अनिल, सी अनल, डी समीर। आपका सही ऑप्शन है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आंसू पोंछना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आपका ऑप्शन है ए रोते हुए व्यक्ति के आंसू किसी वस्त्र से पोंछना, बी देखावती सहानुभूति प्रकट करना, सी दुखी आदमी को ढाढ़स बधाना, डी दूसरे के सुख के लिए स्वयं को कष्ट में डालना। आपका सही ऑप्शन है भारत में कुल कितने राज्य हैं? आपका ऑप्शन है ए 28, बी 29, सी 36, डी 15। इसका आंसर आप कमेंट में बताएं और ऐसे ही कुछ नया सीखने के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें।